नमस्कार, सिंपल समाचार में हम एक सीरीज करने वाले हैं जिसमें हम आपको बताएँगे कि स्टॉक मार्केट कैसे काम करता है और स्टॉक मार्केट में जो पैसा लगाते हैं उनका रिटर्न बेहतर क्यों आता है। तो आज का पहला है, ये उन लोगों के लिए है जो स्टॉक मार्केट बिल्कुल भी नहीं जानते, स्टॉक मार्केट से डरते हैं। आज का पहला एपिसोड हम उसी पे कर रहे हैं कि स्टॉक मार्केट में क्यों पैसा लगाना चाहिए, स्टॉक में पैसे बनेंगे कैसे। और इसके लिए सबसे पहले हम आपको एक 10 साल का रिटर्न दिखाते हैं। इसके 10 साल मैंने क्यों लिया है कि जो लोग नहीं जानते उनको एक बार मैं याद दिला दूँ कि 2008 जनवरी 2008 में स्टॉक मार्केट क्रैश आया था, पूरे दुनिया में स्टॉक मार्केट क्रैश आया था और सबसे पहले भारत में भी ये स्टॉक मार्केट क्रैश जनवरी में आया था, 20 जनवरी के आसपास ये क्रैश आया था। और उससे पहले हमारा जो सेंसेक्स है वो 20,000 से ज्यादा क्रॉस कर गया था और उसके बाद बहुत सालों तक 20,000 वापस नहीं जा पाया। और 2005 4 से 2008 तक जो ग्रोथ हुआ था 6,000 से 20,000, बहुत लोगों ने पैसे बनाए। बाद में जो लोग आए उनको कहते हैं बर्न्ट देयर फिंगर्स, उनके हाथ जल गए, उनके पैसे डूब गए और तब से वो डरे हुए थे कि क्या स्टॉक मार्केट में पैसे लगाने का कोई मतलब होता है। तो हम थोड़ा सा कंपैरिजन लेते हैं और मैं इसीलिए कंपैरिजन ले रहा हूं 2008 में जब स्टॉक मार्केट पीक पे था और अब तक तो उतना पैसा कितना आया होगा। सबसे पहले इसको कंपेयर करते हैं। हर महीने अगर पचास पांच सौ रुपए 2008 जनवरी से हर महीने अगर पांच सौ रुपए आप अपने सेविंग्स बैंक में जमा करते तो आपके 10 साल में लगभग साठ हजार रुपए जमा हो जाते और उसके साथ साथ आपको ब्याज भी मिलता। औसतन साढ़े तीन परसेंट का ब्याज सेविंग बैंक में मिला है पिछले 10 साल में, तो उस पे ब्याज लगाकर लगभग बहत्तर हजार रुपए हर महीने पांच सौ रुपए आप डालिए, आज 10 साल बाद वो लगभग बहत्तर हजार रुपए बन जाता है। साठ हजार बनना चाहिए था, लेकिन इसको कहते हैं इंटरेस्ट का मैजिक, कॉम्पाउंडिंग ऑफ इंटरेस्ट, बारह हजार एक्स्ट्रा आपके बन गए। यही पैसे अगर आप स्टॉक मार्केट में हर सेंसेक्स में, सेंसेक्स की कंपनियां अगर आप खरीदते, पांच सौ रुपए अगर सेंसेक्स जैसे किसी म्यूचुअल फंड में डालते तो जमा राशि जो साठ हजार, ये बैंक की बात कर रहा हूं, साठ हजार ब्याज के साथ बहत्तर हजार हुआ है। यही पैसा अगर आप सेंसेक्स में डालते तो इसका कंपैरिजन हम करके देखते हैं। सेंसेक्स हम क्यों ले रहे हैं? क्योंकि सेंसेक्स सबसे बड़े तीस कंपनियां जो भारत में है उसका इंडेक्स है, उसका एक तरीके से आप कह सकते हैं उसका एक सिग्नल देता है कि ये कंपनियां कितना इन कंपनियों के स्टॉक में कैसा पैसा बन रहा है। तो हर महीने अगर पाँच सौ रुपए सेंसेक्स पे लगाया जाता, खैर लगाया जाना मुश्किल है, लेकिन फिर भी हम इसका एक कंपैरिजन के तौर पे दे रहे हैं। टोटल निवेश दस हजार में उतना ही होता, साठ हजार रुपए आपके भी निवेश होते, लेकिन ये साठ हजार रुपए हर महीने सेंसेक्स पे डालने पे कितना हो जाता आप देखिए, ये हो जाता लगभग एक लाख दस हजार रुपए। तो ये अब हम कंपैरिजन करें कि साठ हजार रुपए आपने लगाए हैं दस साल में पांच सौ, पांच सौ, पांच सौ करके, आज का मूल्य लगभग दस हजार रुपए है। और ये इस टाइम का है 2008 में जब सेंसेक्स बहुत ऊपर था, बहुत दिनों तक मार्केट में कुछ हुआ नहीं, मार्केट नीचे भी गया, फिर भी आपका ज्यादा रिटर्न स्टॉक मार्केट से है। हम जरा कंपेयर करके देखते हैं कि कंपैरिजन अगर हम देखें, जैसे हमने कहा था कि कुल निवेश साठ हजार रुपए, स्टॉक का मूल्य आज का एक लाख दस हजार। वही बैंक के साथ जरा कंपेयर करके देखते हैं, बैंक में जो निवेश हमने बचत की थी वो जाकर बहत्तर हजार रुपए बने, और उसी का अगर हम कंपैरिजन करें तो लगभग ये रिटर्न आएगा। अच्छा, आप कहेंगे कि सेविंग्स बैंक में कौन रखता है, है ना, पैसे तो लोग रखते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट में। चलिए हम सोचते हैं कि दस हजार रुपए आपने जनवरी 2008 में डाल दिया सेविंग्स बैंक में, आप बहुत लकी हैं, उसी टाइम पे स्टॉक मार्केट क्रैश कर गया, तो 10 साल में ये दस हजार रुपए जाकर बनते हैं twenty three thousand seven hundred rupees. अच्छा रिटर्न है, मैंने लिया है जो उस टाइम पे एसबीआई का रिटर्न पांच साल से ज्यादा एफडी पे डाला जा रहा था। यही अगर हम मार्केट पे लगाते तो रिटर्न कम है। आप देखेंगे तो स्टॉक मार्केट से जो रिटर्न आ रहा है 10 साल में दस हजार बना है सिर्फ उन्नीस हजार। तो क्या कंपैरिजन हम बता रहे थे, एफडी में पैसे डालने से आपके तेईस हजार सात सौ रुपए बनते, और वही जाकर अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसे डालेंगे तो वो सिर्फ उन्नीस हजार बन रहे हैं। तो इस सिचुएशन में जहां पे स्टॉक मार्केट में ज्यादा कुछ हुआ नहीं, तो एफडी में पैसा लगाना ज्यादा अच्छा बेहतर लगेगा आपको। लेकिन एक बार एक चीज सोचिए कि लगभग सारे सरकार 1990 से लेकर टैक्स इस तरीके से डालते हैं कि स्टॉक मार्केट पे आप निवेश करें, एक साल से ज्यादा होल्ड करें तो आप पर कोई टैक्स नहीं है। आप बैंक में जब पैसा निकालेंगे तो उस पर ज्यादातर टैक्स होगा। हाँ, हर साल आप जब डालेंगे तब टैक्स नहीं होता है, लेकिन जब आप निकालेंगे तो उस पर टैक्स लगता है। जो आपका रिटर्न आता है, जो इंटरेस्ट आप अर्न करते हैं, उस पर टैक्स होता है। तो टैक्स के बाद फिक्स्ड डिपॉजिट, याद रखिए फिक्स्ड डिपॉजिट में हमने क्या कहा था, तेईस हजार सात सौ रुपए बन रहे थे 2008 जब इंटरेस्ट रेट काफी हाई था, अट्ठारह हजार नौ सौ रुपए पे वो उतर आता है। और स्टॉक मार्केट का रिटर्न उतना ही है 10 साल में, क्योंकि एक पैसा आपको टैक्स देना नहीं पड़ा उस पे, उन्नीस हजार रुपए आपका वहां पे बन रहा है। तो इसमें भी जब स्टॉक मार्केट में, स्टॉक मार्केट 2008 जनवरी में बहुत ऊपर था, उसके बाद भी उन्नीस हजार यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट से भी टैक्स के बाद आपके पास ज़्यादा बचता है। तो इसका डबल लाभ है। एक तो है कि टैक्स कम लगती है, टैक्स कम लगता है स्टॉक मार्केट पे आप शेयर लगाएँगे तो एक साल के बाद long term capital gains tax आ जाता है, उस पर जीरो टैक्स है। अब बजट में क्या होगा वो आप को देखना पड़ेगा, लेकिन हम अगर इसका कंपैरिजन करेंगे fixed deposit versus stock market, तो एफडी में पैसा लॉक हो जाता है। आप जानते हैं कि आपने अगर वो दस हजार रुपए लगा दिए एफडी में और आपको बाहर निकालना हो तो एक पैसा आप नहीं निकाल पाएँगे। आप निकालेंगे तो आपको पेनल्टी देना पड़ेगा और पेनल्टी बहुत बड़ा होता है, काफी आपको लॉस होगा। और अगर स्टॉक आप दस हजार रुपए लगे, हाँ थोड़ा बहुत लॉस हो सकता है, लेकिन बहुत जल्दी ज्यादा लॉस होने का चांस कम है उसमें, और आप कभी भी बेच सकते हैं, आप उसको होल्ड भी कर सकते हैं जितने दिनों तक। एफडी अगर पांच साल से ज्यादा का करेंगे तो पांच साल से पहले ब्रेक नहीं कर सकते हैं। स्टॉक मार्केट में पैसा आप डाल के अगर आपको लगे कि बहुत बढ़ गया है तो आप उसी दिन बेच सकते हैं, अगले दिन अगर गिर जाए तो उसको खरीद भी सकते हैं। तो इसके दो टेक्निक होते हैं, एक होता है इन्वेस्टिंग, दूसरा होता है ट्रेडिंग। आगे के दिनों के आगे के शोज में हम आपको इसके बारे में और भी डिटेल में बताएंगे। लेकिन ये तो मैं बता रहा हूं, बहुत लोग सोचते हैं कि अरे स्टॉक मार्केट है क्या यार, ये तो उन लोगों के लिए है जो बहुत हर रोज वो देख पाते हैं कि कंपनी क्या है, बिजनेस वगैरह मुझे समझ नहीं आता, ये सब मुझे समझ नहीं आता, मेरा तो पैसा लग जाए बैंक में वही ठीक है, मैं इतना रिस्क नहीं ले सकता। इसलिए इस ब्रेक के बाद हम आपको समझाएंगे कि स्टॉक या शेयर होता क्या है। बड़ा आसान है, ब्रेक के बाद समझाएंगे। मार्केट में पैसे बनेंगे कैसे? लोग डरते हैं मार्केट में निवेश करने से, इसलिए डरते हैं, कहते हैं कि भाई हमें समझ नहीं आता, ये सब तो एक्सपर्ट समझ सकते हैं, हमें स्टॉक शेयर से क्या लेना देना, बैंक में रह रहा है बस वही ठीक है। लेकिन इसीलिए हम एक सीरीज कर रहे हैं आपको समझाने के लिए कि शेयर और स्टॉक होता क्या है। बड़ा आसान है। सबसे पहले आप सोचिए कि अगर आप एक, आप एक बिजनेस खोल रहे हैं, सोच लीजिए कि आपने लोकल मार्केट में अपना एक ड्राई क्लीन की दुकान खोली है और वो लगभग अच्छा ही कर रहा है, ड्राई क्लीन का काम करते हैं आप, अच्छा कर रहा है, आपको प्रॉफिट बन रहा है। अब आप और भी ब्रांच खोलना चाहते हैं, अगले कॉलोनी में ब्रांच खोलना चाहते हैं, दूसरे हाउसिंग एस्टेट में ब्रांच खोलना चाहते हैं, लेकिन उतनी पूंजी आपके पास नहीं है, तो पूंजी की जरूरत है और भी ब्रांच खोलने के लिए। और पूंजी के लिए आपके पास पहला उपाय क्या है, आप जाकर लोन ले लीजिए, जैसे हाउसिंग लोन लेते हैं उसी तरह से जाकर आप जा बैंक से उधार ले लीजिए। लेकिन और भी एक उपाय है, आप जाकर स्टॉक मार्केट में आईपीओ लॉन्च कीजिए और वहां पर जाकर लोगों को अपने कंपनी के शेयर बेचिए। लोग शेयर खरीदेंगे, आपके पास पैसा आएगा और वो पैसा आप अपने बिजनेस में लगाएंगे उसको एक्सपैंड करने के लिए और भी ब्रांच खोलने के लिए। तो आपका जो सुपर ड्राई क्लीन कंपनी है वो आप स्टॉक मार्केट में उसके शेयर बिकने लगेंगे। अब आ, जो ये शेयर खरीद रहा है, जैसे कि हम वापस आते हैं स्टॉक में पैसे लगाने का, जैसे कि मैं और आप अगर इसके शेयर खरीद रहे हैं तो एक तरीके से हम इस शेयर के हिस्से, बिजनेस के हिस्सेदार हो गए हैं। अगर एक शेयर का मतलब ए, अगर एक लाख शेयर है और हमने हजार शेयर खरीद लिए हैं तो एक प्रतिशत बिजनेस हम के हिस्सेदार हम इसके हो गए हैं। और इस बिजनेस से जो प्रॉफिट होता है, हो सकता है सुपर ड्राई क्लीन वाला इसको इस प्रॉफिट से आपको डिविडेंड देगा, तो आपको शेयर खरीदने से उससे डिविडेंड मिलेगा। और साथ में जैसे ये सुपर ड्राई क्लीन बढ़ता जाएगा और भी बड़ा होगा कंपनी, तो आपको आपके शेयर के भाव भी उसी तरीके से बढ़ते जाएँगे। तो दो तरीके का इससे इनकम है। पहला है डिविडेंड, जो कि प्रॉफिट का एक पार्ट, क्योंकि आप बिजनेस के एक हिस्सेदार हो गए। और दूसरा है जैसे बिजनेस के भी जितना बड़ा होगा बिजनेस, उसका वर्थ उतना, वैल्यू उतना बढ़ता जाएगा, उसी तरीके से आपको भी उसके उस शेयर का भी दाम उसी तरीके से बढ़ता जाएगा। और लास्ट जो हमारे पास चीज है कि ये है स्टॉक मार्केट में ये समझने की बात। लेकिन स्टॉक मार्केट में एक और चीज है, इसके गोल्डन रूल आपको फॉलो करने चाहिए। गोल्डन रूल इसके बारे में हम आगे और भी आपको बताएँगे, लेकिन गोल्डन रूल कुछ है स्टॉक मार्केट में निवेश करने के। सबसे पहली बात यह है कि आप स्टॉक मार्केट में अगर पैसा ज़्यादा है, रिटर्न ज़्यादा है, तो जोखिम भी ज़्यादा है, ये आपको लेकर चलना पड़ेगा। जितनी देर का लॉन्ग होराइजन रहेगा आपका, अगर आप चार पांच साल कम से कम होल्ड कर सकते हैं, उतना बेटर आपका रिटर्न आएगा। स्टॉक मार्केट में रिटर्न ज़्यादा, जोखिम भी ज़्यादा। साथ में एक और चीज़ ये है कि अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसा लगा रहे हैं तो आप ज़रूर देखें कि इसको होल्ड कीजिए। स्टॉक का प्राइस अगर गिर रहा है तो डर के मारे उसको बेच मत दीजिए। साथ में एक बार में पूरा पैसा मत लगाइए। अगर आपके पास आपने जमा किया बैंक में एक लाख रुपए है तो कल जाके मार्केट में मत डालिए। हो सकता है अगले छह महीने तक मार्केट नीचे रहे और आपको सस्ते में खरीदने का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। अगर आपके पास एक लाख रुपए बचे बचत हुआ है तो दस महीने में लगाइए, पांच महीने में लगाइए, बीस बीस हजार रुपए लगाइए, क्योंकि जितना गिरेगा मार्केट उतना आप ज्यादा खरीद पाएंगे। तो जैसे ऊपर जाएगा उतना आपके पास स्टॉक भी ज्यादा होंगे। साथ में कुछ शेयर ऐसे भी होते हैं, लोग कहते हैं कि अरे ये शेयर बहुत ऊपर जा रहा है, चलो ये शेयर खरीदते हैं, लेकिन जो ऊपर जाता है कभी-कभी वो गिरता है। तो जाकर जो ज्यादा बढ़ रहा है उसको खरीदने से थोड़ा बचिए। और दूसरी तरफ ये भी है कि अगर आपने आज एक शेयर खरीदा पांच सौ रुपए में, कल कोई न्यूज आ गया जिसके चलते वो दो तीन परसेंट गिर गया, आप ये मत कहिए अरे बाप रे मेरा इतना लॉस हो गया, क्योंकि दो तीन साल में वो पांच सौ रुपए जाकर सात सौ आठ सौ रुपए होगा। तो डर डर के मारे जब भाव गिर जाए स्टॉक के तब उसको बेच मत दीजिए, क्योंकि वो सबसे बड़ा लॉस होता है। जो डर में बेच देते हैं वो सबसे बड़ा लॉस होता है। और जो लोभ में खरीदते हैं कि 500 का शेयर हो गया, तीन महीने पहले ये ढाई सौ का था, चलो खरीद लो। जो इतनी जल्दी ऊपर जाता है उसके बाद उसके गिरने के भी चांस ज्यादा होते हैं। और आखिरी में अगर आपको लगे कि आप ये सब फॉलो नहीं कर सकते, आपको पता नहीं कौन सा शेयर अच्छा होता है कौन सा शेयर गलत होता है, तो हाँ एक्सपर्ट पे ज़रूर छोड़ दीजिए, जो कि म्यूचुअल फंड चलाते हैं, जो फंड मैनेजर होते हैं, वो हर रोज़ ये काम करते हैं, हर मिनट ये काम करते हैं, वो रिसर्च करते हैं, उन पर छोड़ दीजिए, उन पे अपना पैसा लगाइए। म्यूचुअल फंड से भी आपका रिटर्न बैंक या सेविंग से ज़्यादा होगा। म्यूचुअल फंड पे भी टैक्स कम होता है, बैंक रिटर्न पे ज़्यादा होता है। इस सीरीज को हम जारी रखेंगे, डिटेल में आपको बताएंगे कि क्या-क्या देखना चाहिए आपको किसी शेयर में पैसे लगाने से पहले। हाँ, म्यूचुअल फंड सबसे आसान तरीका है, लेकिन म्यूचुअल फंड को भी बीट करना उतना डिफिकल्ट नहीं है, उतना कठिन नहीं है। इस सीरीज में आपको और भी बताएंगे। आज का सिंपल समाचार यहीं तक।